इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
LDD Bioscience Niccolum Metallicum Dilution 1000 CH एक बहुउद्देशीय होम्योपैथिक उपचार है जो प्रभावी रूप से गंभीर सिरदर्द से राहत देता है, जो भूख की कमी और शारीरिक कमजोरी का कारण बनता है। ये पाचन संबंधी विकारों को प्रबंधित करने में मदद करता है और कब्ज से राहत देने के लिए रेचक के रूप में कार्य करता है। इसका उपयोग श्लेष्म झिल्ली की सूजन से राहत देने और लगातार छींकने और नाक बहने से राहत देने के लिए भी किया जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, पुराने सिरदर्द को कम करने में मदद करता है और श्वसन अंगों पर उल्लेखनीय प्रभाव डालता है और खांसी और गले की खराश से प्रभावी रूप से राहत देता है। दो, पेट दर्द सहित पाचन संबंधी विकारों को ठीक करता है और भूख बढ़ाता है। तीन, एक रेचक के रूप में कार्य करता है और कब्ज को कम करने के लिए इसका प्रभावी ढंग से उपयोग किया जा सकता है। चार, गंभीर रूप से दर्दनाक सिरदर्द और नसों के दर्द से जुड़ी स्थितियों से राहत देता है। पाँच, ये सर्दी जुकाम को कम करता है और बंद नाक से राहत दिलाता है। छह, गले की खराश और उससे होने वाली घुटन में असरदार। सात, पूरे शरीर में होने वाली खुजली में अत्यधिक लाभकारी औषधि और फोड़े फुंसियों को रोकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।